हेलो बच्चों, let's see the question. The question says ethyl alcohol is manufactured by. तो भाई सबसे पहली प्रोसेस है कि आपका फर्मेंटेशन ऑफ शुगर। तो भाई क्या है यहाँ पे अगर हम देखें तो, हम्म, हाँ, जैसे मेरी जो शुगर होती है कौन सी, सुक्रोज। तो सुक्रोज का आप क्या करते हो, सुक्रोज का आप हाइड्रोलिसिस करते हो किसकी प्रेजेंस में, इन्वर्टेज की प्रेजेंस में। तो सुक्रोज का जब आप इन्वर्टेज की प्रेजेंस में हाइड्रोलिसिस करते हो तो आपको क्या मिलता है, आपको मिलता है यहाँ पे, अ, ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज, ठीक है। और ग्लूकोज और फ्रक्टोज का आप एक साथ चाहो तो एक साथ, या फिर खाली ग्लूकोज का चाहो तो, अगर आप इसका अगेन फर्मेंटेशन करोगे किसकी प्रेजेंस में, इस बार हम इसका फर्मेंटेशन करते हैं एक और एंजाइम, पहले एंजाइम मैंने कौन सा लिया था, इन्वर्टेज, इस बार मैं दूसरा एंजाइम लेता हूँ जिसका नाम होता है जाइमेज। तो जब भी आप ग्लूकोज का फर्मेंटेशन करते हो जाइमेज की प्रेजेंस में, आपको मिलता है सीधा सीधा C two H five O H and that is your alcohol, ठीक है। ये आपकी कुछ थर्टीन परसेंट अल्कोहल होती है, इसको हम फर्मेंट करते हैं नाइन्टी फाइव परसेंट तक लेके जाते हैं, वो बात बात की है। लेकिन हाँ, Ethyl alcohol अगर मुझे बनानी है तो सबसे पहला क्या था मेरा कि भाई फर्मेंटेशन ऑफ शुगर। हाँ सर, पहला मेथड तो बिल्कुल ठीक है। अगर आप इसका बी वाला मेथड देखेंगे, बी वाला, वो क्या कह रहा है, हाइड्रेशन ऑफ एथाइलिन। भाई एथाइलिन हो गया मेरा C H two double bond C H two ethylene, और इसका अगर मैं हाइड्रेशन, हाइड्रेशन का मतलब क्या होता है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। अगर मैं इसका, सॉरी हाइड्रेशन दे रखा है, हम हाइड्रोजनेशन नहीं, हम इसको हाइड्रोजनेशन ले रहे थे, लेकिन हमें यहाँ पे हाइड्रेशन दे रखा है। अगर आप हाइड्रेशन देखना तो ये होता है आपका एच टू ओ। हाइड्रेशन का मतलब एडिशन ऑफ वाटर, और सिर्फ एच टू क्या होता है, हाइड्रोजनेशन। तो कंफ्यूज मत होइएगा आप भी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसका अगर हाइड्रेशन कर रहा हूँ, मतलब एडिशन ऑफ वाटर कर रहा हूँ, तो आपने क्या किया सर, एक साइड आपने एच जोड़ दिया, दूसरी साइड आपने क्या ओ एच जोड़ दिया, और आप कहेंगे अरे sir C H three C H two O H, ये क्या बना दिया, ये आपने अगेन मेरा Ethyl alcohol बना दिया। तो ऑप्शन बी भी एकदम ठीक है। और लास्ट अगर आप देखोगे मेरा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि catalytic reduction ऑफ acetaldehyde, मतलब अगर आप इसका acetaldehyde या फिर इथेनॉल का आप क्या करते हैं, catalytic रिडक्शन, मतलब H two in presence of platinum, palladium, nickel, कोई भी अगर आप कंपाउंड लेते हैं अपना, कोई भी कैटलिस्ट लेते हैं, उसकी प्रेजेंस में अगर मैं इसका कैटल, अ, रिडक्शन करता हूँ तो सर एक बात देखिए, ये क्या है मेरा, ये मेरा अल्डिहाइड है, और अल्डिहाइड का जब आप रिडक्शन करते हैं तो आपको क्या मिलता है सर, आपको मिलती है वन डिग्री वाली अल्कोहल। तो अगर दो कार्बन वाला अल्डिहाइड है, ये एक स्टेप रिड्यूस होके आपको क्या देगा, C H two, C H three, C H two, O H. इसने मुझे क्या दिया, वन डिग्री वाली अल्कोहल, और this is what, this is your ethyl alcohol. तो सर सी ऑप्शन भी बिल्कुल ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो ए बी सी सारे all of the above is the right answer. तो sir the correct answer should be option D, ठीक है। तो hope this answer your question. Thank you and all the very best.